हेलो प्यारे दोस्तों, EASY_TRICKS में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे एनवायरनमेंट का पार्ट तीसरा। दोस्तों, इसके पहले दो पार्ट मैंने दे चुका हूँ, ये तीसरा पार्ट है। और ये तीनों पार्ट देखने के बाद दोस्तों आपको एनवायरनमेंट का जो भी डिजिट से क्वेश्चन बनते हैं, जो भी ईयर से बनते हैं, वो आपका एक भी नहीं छूटेगा। अगर आप पीसीएस, यूपीएससी या अदर वन डे कंपटीशन का तैयारी कर रहे हैं तो एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटेगा, क्योंकि जो भी ये बुक से लिया गया है ये सारा यूपीएससी के बुक से लिया गया, तो सारा चीज़ को मैं कवर किया हूँ, प्रीवियस ईयर से भी लिया गया, सबको कवर किया हूँ। तो मेरे ख्याल से ये वीडियो आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। Mnemonic मेथड सारे ईयर को मैं आसानी तरीके से क्लियर करूंगा। आपको दिमाग पे जोर बिल्कुल ही नहीं देना है, ना कोई चीज़ याद करना है, आपको सारा चीज़ आपको याद होता चला जाएगा लास्ट तक। बस 10-15 मिनट वीडियो में बने रहें आखिरी तक और वीडियो को एंजॉय करें। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं दोस्तों, तो फिर आप जनवरी मंथ का इंपॉर्टेंट डेज या सितंबर मंथ का इंपॉर्टेंट डेज का वीडियो देख ले, तभी आए, तभी आपको समझ में आएगा, नहीं तो थोड़ा प्रॉब्लम होगा। तो बस इस चीज़ को देखते हैं, mnemonic मेथड से सारा चीज़ को याद करते हैं। दोस्तों, पहला क्या है देखिए ध्यान से, यूनाइटेड नेशन environment प्रोग्राम, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, इसको शॉर्ट में क्या बोलते हैं दोस्तों, U N E P, U N E P। तो ये ऑर्गेनाइजेशन है दोस्तों। मैंने क्या बोला था कि जो पार्ट थर्ड होगा उसमें ऑर्गेनाइजेशन होगा, ठीक है, बहुत सारा प्रोजेक्ट सबमिट, ये सारा चीज़ पे हम लोग काम करेंगे। तो बस वही सारा चीज़ देख रहे हैं, देखिए ध्यान से, यूनाइटेड नेशन environmental प्रोग्राम, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, यूएनईपी। तो आपको ये बात पता है, हेडक्वार्टर कहाँ है दोस्तों, नायरोबी और केनिया में, नायरोबी केनिया में, ठीक है। अब आपको ये याद रखना है इसका ईयर के लिए कि ये कब फाउंड किया गया था या कब से ये फोर्स में आया, इन फोर्स आया। तो आपको बस कुछ भी नहीं करना है। हमारा गवर्नमेंट को बार बार कहाँ जाना पड़ता है, केनिया जाना पड़ता है। किस लिए? क्योंकि बैठक है, उसका हेडक्वार्टर कहाँ है, केनिया। क्लियर हो गया आपका ईयर। इसमें दिमाग आपको लगाना पड़ा क्या, एक परसेंट जी, एक परसेंट भी नहीं लगाना पड़ा आपको इसमें दिमाग। आपको पता है कि इसका जो हेडक्वार्टर है वो नैरोबी केनिया में है, और केनिया में क्या है, बार बार हमारा गवर्नमेंट को जाना पड़ता है मीटिंग में। तो क्लियर हो गया केनिया, आपको याद रखना है केनिया। क्लियर हो गया। बस अब इसको डिकोड कीजिए, देखिए ध्यान से। के का कोड होगा दोस्तों, ई का नहीं होगा, एन का होगा, वाई का नहीं होगा, ए का नहीं होगा। के का सेवन होता है, एन का टू होता है। उन्नीस आगे चिपका दीजिए, क्योंकि बीस चिपकाएंगे तो बीस बहत्तर हो जाएगा। उन्नीस सौ बहत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों, उन्नीस सौ बहत्तर। कितना आसानी से आपको याद हो गया। तो जब भी आएगा U N E P, United Nation Environment Programme, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्य, पर्यावरण कार्यक्रम, तो ये क्या आएगा, केनिया, उन्नीस सौ बहत्तर। मेरे ख्याल से ये चीज़ आपको याद हो गया होगा। दूसरा प्रोजेक्ट टाइगर, बाघ परियोजना। तो बस इसमें भी दिमाग नहीं लगाना है आपको। बाघ देखते के साथ आपका दिमाग में क्या चलता है, यार मुझे मार देगा, मेरा कीमा कीमा बना देगा। तो बस आपका क्लियर हो गया। बाघ, बाघ आपको क्या करेगा, आपका मार के कीमा बना देगा। क्या करेगा, कीमा। तो जब भी आएगा टाइगर प्रोजेक्ट तो आपका दिमाग में क्या चलेगा कि बाघ हमें कीमा बना दिया। क्लियर, कीमा। के का कोड होगा, ई का नहीं होगा, एम का होगा, ए का नहीं। के का दोस्तों सेवन होगा और एम का कितना होगा, थ्री। उन्नीस आगे चिपका दीजिए, कितना हो गया, उन्नीस सौ तिहत्तर। क्या हो गया दोस्तों, उन्नीस सौ तिहत्तर। तो ये कंप्लीट हो गया कि प्रोजेक्ट टाइगर जो आया था वो कब आया था, उन्नीस सौ तिहत्तर में। आपको बस याद रखना है, टाइगर देखते के साथ आपको लगता है ना कि मुझे खा जाएगा या मुझे पीस पीस कर देगा, मेरा कीमा बना देगा पूरा। बस क्लियर हो गया, कीमा उन्नीस सौ तिहत्तर।
ठीक है। लेकिन जब एलिफेंट आएगा, प्रोजेक्ट एलिफेंट, हाथी परियोजना, तो हाथी आपको उस तरह का नहीं मारेगा, आपका जान ले लेगा, लेकिन उस तरह नहीं कि टुकड़ा टुकड़ा करके खाएगा वो। लेकिन बाघ खा सकता है। तो कीमा कौन बनाया? टाइगर बनाया। और हाथी मार सकता है आपको, खा नहीं सकता उस तरह करके। तो हाथी सबको क्या रखना है कि देखते हो कि हाथी का क्या होता है, दांत निकाल के लोग बेच रहे हैं, ठीक है। तो उस पर क्या किया गया, गवर्नमेंट उस पर बैन कर दिया, क्योंकि जब दांती का हाथ निकाल देंगे, हाथी का दांत निकाल देंगे तो प्रॉब्लम होगा उसको। तो बस उस पर क्या किया गया, बैन किया गया, बस क्लियर हो गया। तो जब भी आएगा प्रोजेक्ट एलिफेंट, हाथी परियोजना कब आया था, तो हाथी को मारना क्या है हमारा देश में बैन है, कानून अपराध है, ठीक है। तो बैन याद रखना है क्या, बैन। बी का कोड होगा, ए का नहीं होगा, एन का होगा, ई का नहीं होगा। बी का दोस्तों नाइन होगा, एन का टू होगा, बीस सौ बानवे हो जाएगा, उन्नीस चिपकाना पड़ेगा, उन्नीस सौ बानवे। दोनों क्लियर हो गया दोस्तों। ये दोनों क्वेश्चन बार बार यूपी पीसीएस में पूछा जाता है, वन डे एग्जाम में पूछा जाता है, दोनों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों। ये तीनों जो मैंने बताया तीनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यू सारा इंपॉर्टेंट बहुत ही ज़्यादा है, लेकिन ये तीनों फ्रिक्वेंटली पूछा जाता है। तो ये क्लियर हो गया, नैरोबी केनिया, सारा हो गया क्लियर। तो ये भी याद हो गया, ये भी याद हो गया, ये भी। क्या आपको दिमाग लगाना पड़ा दोस्तों? नहीं। आपको मज़ा आ रहा होगा दोस्तों तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और चारों तरफ फैलाओ ताकि किसी को भी प्रॉब्लम ना हो याद करने में डेट का। आगे देखिए, world life world wide world wild life fund, विश्व वन्य जीव कोष। तो विश्व वन्य जीव कोष जो है दोस्तों वो भगवान के भरोसे चल रहा है, क्योंकि कोई भी पार्टिसिपेट नहीं करना चाहता है। अगर हमें, अगर इंसान पे कोई समस्या आ जाए तो लोग क्या करते हैं, बहुत सारा दान देते हैं, लेकिन जानवर पे अगर कोई आता है तो नहीं देते हैं। जैसे देखिए ऑस्ट्रेलिया में उतना सारा जानवर मारे गए, उतना सारा पेड़ पौधा क्या हो गया, नष्ट हो गया, जल गया। क्या वहाँ पे उस तरह का डोनेशन मिल पाया? नहीं मिल पाया। तो वो सब भगवान के भरोसे चल रहा है। लेकिन वही हमें इंसान पे वो नौबत आ जाता है तो क्या होता है, स्पीड में पैसा आ जाता है, आईएमएफ दे दिया पैसा, या डब्ल्यू एच ओ हमें क्या कर रहा है, हेल्प कर रहा है। लेकिन इस केस में जो होता है वन्य जीव के केस में उनका फंडिंग होता ही नहीं, वो भगवान के भरोसे हैं। अगर भगवान बचा लिया तो ठीक है, नहीं तो कुछ नहीं। तो जब भी आएगा दोस्तों आपका विश्व वन्य जीव कोष, तो वो भगवान के भरोसे हैं। क्लियर हो गया? बस गॉड, क्या याद रखना दोस्तों, गॉड। जी का कोड होगा, वो का नहीं होगा, डी का होगा। जी का दोस्तों सिक्स होगा, डी का वन होगा, बीस चिपकाएंगे तो बीस सौ इकसठ होगा, वो पॉसिबल बिल्कुल ही नहीं होगा, उन्नीस सौ इकसठ। क्या होगा दोस्तों, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड, विश्व वन जीव कोष उन्नीस सौ इकसठ में हुआ था। आपका ये मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा दोस्तों, ठीक है। आगे देखिए, अर्थ समिट, पृथ्वी सम्मेलन, पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ था दोस्तों? जो पृथ्वी सम्मेलन हुआ था वो फर्स्ट टाइम किया गया था उन्नीस सौ छिहत्तर में स्टार्ट किया गया था, बट वो आया नहीं था एक्चुअली। कम इंटू फोर्स कब आया? बीस के बाद आया, मतलब बीस बीस साल के बाद आया। तो ये जो फाइनली आया था दोस्तों अर्थ, ठीक है, ये कब आया था ये इससे हम लोग डिकोड करके देख लेंगे कब आया था, ठीक है। तो जो डेट वो इम्प्लीमेंट किया गया उसी को यहाँ पे लिखा जा रहा है, ठीक है, क्योंकि चर्चा तो बहुत पहले होता रहता है, लेकिन वो जब इम्प्लीमेंट होता है तो वो ज़्यादा इफेक्टिव हो जाता है, ठीक है। और यही सारे एग्जाम में पूछा जाएगा। आगे देखिए, अर्थ समिट, पृथ्वी सम्मेलन। तो पृथ्वी सम्मेलन क्यों कर रहे हैं दोस्तों? इसलिए कर रहे हैं कि हमें पृथ्वी को बचाना है, हर तरीके से बचाना है। किसी तरह का हमको बायोलॉजिकल इनबैलेंस नहीं करना है या फिर किसी तरह का प्रॉब्लम नहीं करना है। ऐसा नहीं कि कोई कंट्री क्या कर रहा है, अपना न्यूक्लियर वेपन लेके घूम रहा है और दूसरा को डरा रहा है, दूसरा पे ये कर रहा है, अमेरिका चाइना, अमेरिका जापान पे गिरा रहा है। तो इस तरह का जो प्रॉब्लम है इसको बचाने के लिए हमें अर्थ को बचाना है, क्योंकि अल्टीमेटली क्या है, अर्थ ही तो बर्बाद हो रहा है, इंसान तो बर्बाद हो रहा है, उसके साथ अर्थ भी बर्बाद हो रहा है, उस जगह का सब कुछ खराब हो रहा है। तो अर्थ को बचाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा? वीपन पे कंट्रोल करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा दोस्तों? वीपन पे कंट्रोल करना पड़ेगा। अगर हम लोग वीपन बनाते चले जाएंगे, वीपन बनाते चले जाएंगे तो एक दिन क्या होगा, हमारा अर्थ ही खराब हो जाएगा और खत्म हो जाएगा, इंसान भी नहीं बचेगा। तो जब भी आएगा अर्थ समिट, तो अर्थ समिट में आपको क्या चलेगा? अर्थ समिट में क्या चीज़ पे डिस्कस किया जाता है? मेनली वीपन पे डिस्कस किया जाता है कि वीपन हमें कंट्रोल वे में प्रैक्टिस करना, यूज करना और उसको यूज ही नहीं करना है, तो बैन है। तो वीपन आपको याद रखना, अर्थ समिट में किस पे बात हो रहा है, किस पे डिस्कस किया जा रहा है, वीपन पे किया जा रहा है। तो देखिए डब्ल्यू का कोड नहीं होगा, ई का नहीं होगा, ए का नहीं होगा, पी का होगा, ओ का नहीं होगा, एन का होगा। पी का दोस्तों नाइन होगा, एन का टू होगा। अब यहाँ पे बीस चिपकाएंगे तो बीस बानवे होगा, तो वो चिपकाना ही नहीं है, उन्नीस सौ बानवे क्या हो जाएगा दोस्तों? उन्नीस सौ बानवे में क्या हुआ था? ये हुआ था उन्नीस सौ बानवे। मेरे ख्याल से आपका क्लियर हो गया दोस्तों, उन्नीस सौ बानवे, ठीक है, उन्नीस सौ बानवे आपको ये याद हो गया उन्नीस सौ बानवे। अब यहाँ पे देखिए ध्यान से, एक चीज़ है एजेंडा। यहाँ पे एक बात हुआ था एजेंडा, तो जब भी एग्जाम में आएगा तो बोला जाएगा कि जो अर्थ समिट हुआ था वो फर्स्ट टाइम कब हुआ था दोस्तों? उन्नीस सौ फर्स्ट मतलब कहाँ पे हुआ था ये? ब्राज़ील में हुआ था, रियो डी जेनेरियो में, ठीक है, ब्राज़ील में रियो डी जेनेरियो में हुआ था, ये आपको याद रखना है। अब यहाँ पे जो डिस्कस हुआ था दोस्तों वो किस एजेंडा पे था, एग्जाम में पूछा जाएगा कि अर्थ समिट जो हुआ था उसमें कितने, कौन सा एजेंडा पे डिस्कस किया गया था। ऑप्शन रहेगा बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, एजेंडा twenty, twenty one, agenda twenty two, twenty three, आपको टिक लगाना है। तो जब भी ये कंफ्यूज हो गए कि क्या था यार बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस क्या था, नहीं याद आ रहा है, अरे याद नहीं करना आपको, आप बस याद रखो कि एजेंडा कौन बार बार लाता है, नेता लोग लाते हैं। कुछ भी चीज़ का जो एजेंडा हमारा सोसाइटी में बनता है वो कौन लाता है, नेता लाता है। तो बस क्लियर हो गया आपका, दिमाग नहीं लगाना कि एजेंडा कितना नंबर का था, अभी पता चल जाएगा कौन सा एजेंडा था। यहाँ क्वेश्चन मार्क है, भी पता करता हूँ कौन लाता है एजेंडा, नेता लाता है। एन का कोड होगा दोस्त, एन का कोड होगा, ई का नहीं होगा, टी का होगा, ए का नहीं। एन का दोस्तों टू होता है और टी का वन होता है। एजेंडा ट्वेंटी वन पे डिस्कस किया गया था, तो बस आपका क्लियर हो गया। यहाँ पे इसको क्या कीजिए, फिल कर दीजिए। कौन सा एजेंडा पे डिस्कस किया गया था दोस्तों, ट्वेंटी वन पे एजेंडा पे, कितना पे, ट्वेंटी वन एजेंडा पे डिस्कस किया गया था। क्लियर हो गया। कितना आसानी से आपको ये सारा चीज़ याद हो रहा होगा दोस्तों। ये मैं, मुझे बनाने में टाइम लगता है, बट ये सारा चीज़ रिलेटेड रहता है, तो ये आप याद करें, आसानी से याद करें। तीनों वीडियो को कंटिन्यू देखें, इन्वायरमेंट का चैप्टर क्लोज कर दें, इससे क्वेश्चन आपका बाहर नहीं आएगा। आगे देखिए, क्योटो प्रोटोकॉल, क्योटो प्रोटोकॉल कब आया? क्योटो प्रोटोकॉल ये बार बार पूछा जाता है, रेलवे वगैरह एग्जाम में, एसएससी एग्जाम में पूछा जाता है। क्योटो प्रोटोकॉल क्यूटो से याद रखना है टोटो, क्यूटो टोटो, क्यूटो टोटो। टोटो क्या होता है दोस्तों? जो वो इलेक्ट्रिक जो साइकिल होता है ना, इलेक्ट्रिक वाला, इलेक्ट्रिक वाला रिक्शा जो होता है, उसको क्या बोलते हैं? टोटो भी बोलते हैं। तो कीटो से याद रखना है टोटो। और आजकल के डेट में दोस्तों जो टोटो है उसका सेल बढ़ गया है। क्यों? क्योंकि हमें किससे बचाना है? ग्लोबल वार्मिंग से पृथ्वी को बचाना है। तो बस यहाँ से दो चीज़ में रिलेट कर दिया। क्या चीज़ रिलेट किया देखिए ध्यान से। एक ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड कौन सा है, एग्जाम में पूछा जाएगा कि जो कीटो प्रोटोकॉल है वो किससे रिलेटेड है, ओजोन से, ग्लोबल वार्मिंग से, और दो ऑप्शन दिया रहेगा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? कीटो से टोटो। मैंने टोटो खरीदा, मैंने टोटो खरीदा किस लिए? क्योंकि मुझे ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रोल करना है, क्योंकि जो इलेक्ट्रिक है वो तो उसमें तो पॉल्यूशन नहीं होगा और उससे क्या होगा, ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रोल किया जाएगा। तो बस जब भी आएगा कीटो तो कीटो से याद रखना है टोटो, और टोटो का सेल क्या हो रहा है, ज़्यादा बढ़ गया है। क्यों? क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग को कम करना है। तो जब भी एग्जाम में आएगा कि कीटो प्रोटोकॉल किससे रिलेटेड है, तो आपका दिमाग में जोर देने का जरूरत नहीं है, ग्लोबल वार्मिंग से है, तभी तो मैंने टोटो खरीदा था। ठीक है, कीटो से टोटो, टोटो का सेल बढ़ गया है। क्लियर हो गया दोस्तों? अगर आपको लग रहा है कि ये वीडियो लंबा होता है तो आप उसको बढ़ा ले, 1.5 या 1.2 पे वीडियो को देखें तो आपका स्पीड में हो जाएगा। तो परेशान ना हो कि आप लेट लेट तक एक्सप्लेन करते हो दोस्तों, क्योंकि सबको समझाना पड़ता है, सबको लेके चलना पड़ता है, इसलिए थोड़ा लेट होता है, तुझे थोड़ा एलिबरेट करना पड़ता है, तो उसको आप मैनेज कर लें, उस पर आप दिमाग नहीं लगाएं। तो आपको कीटो प्रोटोकॉल से ये क्लियर हो गया कि टोटो आपका सेल बढ़ गया क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग। तो बस सेल को डिकोड कर दीजिए। एस का कोड होगा, ई का नहीं होगा, एल का होगा। ठीक है दोस्तों, एस का जीरो होगा, एल का फाइव होगा। क्या उन्नीस चिपकाऊँ? उन्नीस सौ पाँच होगा, ये पॉसिबल है ही नहीं, क्योंकि जो 19 से आ रहा है उन्नीस सौ सैंतालीस पचास ये सबसे ये सब स्टार्ट हुआ इन्वायरमेंट। क्योंकि जब तक हमारा देश आज़ादी नहीं होगा तो हम इस सब के बारे में क्या सोचते? हमारा देश ही नहीं आज़ाद था, हम गुलाम थे, तो हमें मतलब जानवर के बारे में क्या सोचते या इन्वायरमेंट के बारे में क्या सोचते? जब तो हमें तो आज़ादी मिल जाए उसके बाद ही ये सब के बारे में हम लोग सोचना स्टार्ट किए। ठीक है, तो ये क्या हो गया उन्नीस सौ पाँच, सॉरी बीस चिपकाएंगे, उन्नीस पॉसिबल नहीं है, दो हज़ार पाँच। कीटो प्रोटोकॉल किससे रिलेटेड है? सेल 2005 ग्लोबल वार्मिंग से। क्लियर। आगे Monty Montreal protocol, Montreal protocol ये भी आता है एग्जाम में बार बार, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। तो इससे आपको क्या याद रखना है? इससे ये याद रखना है दोस्तों, सिर्फ इससे याद रखना है, बचपन में आप मोंटी एक चॉकलेट आता था वो खाते थे, और अब क्या खाते हो? मोंटी वाला केक खाते हो। तो जब भी आएगा मोंटी, ठीक है, जब भी आएगा मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल से याद रखना मोंटी, और मोंटी का चॉकलेट खाते थे, लेकिन आजकल क्या खाते हैं मोंटी का चॉकलेट तो खत्म हो गया, तो आप केक खाते हो। क्या खाते हो? केक खाते हो, मोंटी का केक खाते हो, मोंटी एक कंपनी उसका केक खाते हो। बस क्लियर हो गया, केक याद रखना क्या, केक। सी का कोड होगा, ए का नहीं होगा, के का होगा, ई का नहीं, सी का सेवन होगा दोस्तों, के का सेवन होगा, के का क्या होगा, सेवन होगा, के का क्या होगा दोस्तों, सेवन होगा। ठीक है, दोस्तों इसको मैं होल्ड पे रखता हूँ, ठीक है। ये 1987 में आया था। अगर किसी से ये कोड बन रहा है तो आप बना के कर देना, मैं पिनअप कर दूंगा, नहीं तो मैं ही बना के कमेंट बॉक्स में डाल दूंगा, आप इससे लिए परेशान ना हो, इसको मैं चिपका दूंगा। 1987 हो गया, ठीक है। और दोस्तों ये रिलेटेड किससे है? ओजोन से। किससे रिलेटेड है दोस्तों? ओजोन से। तो दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ये किससे था? ग्लोबल वार्मिंग से। और ये किससे था? ओजोन से। किससे था दोस्तों? ओजोन से। तो एग्जाम में पूछा जाएगा वर्ल्ड, वर्ल्ड ओजोन डे कब मनाया जाता है, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो बस आपको कुछ नहीं दिमाग लगाना है, बस आपको ये सोचना है कि यार जो, जो ओजोन लेयर बढ़ रहा है वो किसके लिए प्रॉब्लम हो रहा है? देश पे हमारा प्रॉब्लम होने वाला है, देश पे क्या संकट आने वाला है। तो जैसे जैसे हमारा ओजोन लेयर बढ़ता जा रहा है, हमारा देश पे क्या हो रहा है? संकट आ रहा है। देश पे क्या आ रहा है? संकट। बस क्लियर हो गया। तो इंपॉर्टेंट डेज का वीडियो अगर देखे नहीं हो दोस्तों तो इंपॉर्टेंट डेज का वीडियो देख ले, मैंने सारा इंपॉर्टेंट डेज कवर करवाया हूँ, तो वो वीडियो आप देख ले। ये मैं करवा दिया हूँ, यहाँ पे आ गया था इसलिए मैं कर दे रहा हूँ। वर्ल्ड ओजोन डे, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है, ये एग्जाम में पूछा जाता है। तो आपको दिमाग नहीं लगाना है, बस ये रखना है कि ओजोन लेयर क्या है, देश पे संकट के रूप में आ रहा है, देश पे। तो देखिए ध्यान से, डी का कोड होगा, ई का नहीं होगा, एस एच का कोड होगा, पी का होगा, ई का नहीं। डी का दोस्तों वन होता है, एस एच का सिक्स होता है और पी का नाइन होता है। मैंने बताया था दोस्तों जब तीन डिजिट आता है, जब तीन डिजिट आता है तो दो डिजिट किसको रिप्रेजेंट करेगा, डे को रिप्रेजेंट करेगा, और सिंगल डिजिट किसको रिप्रेजेंट करेगा दोस्तों, मंथ को रिप्रेजेंट करेगा। तो बस यहाँ पे एक ऑब्लिक दे दीजिए, तो क्या हो गया, सोलह ऑब्लिक नौ, मतलब क्या हो गया दोस्तों, सोलह ऑब्लिक नौ, तो सोलह सितंबर हो गया मेरे ख्याल से, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर, हाँ सोलह सितंबर हो गया। कितना हो गया दोस्तों, सोलह सितंबर को मनाया जाता है ओजोन डे, ठीक है। आगे देखिए, जेनेवा प्रोटोकॉल, जेनेवा प्रोटोकॉल, तो जेनेवा से आपको याद रखना, नेवा से नेवी और जन मतलब जान, हमारा कौन बचाता है, नेवी, जनेवा। देखिए उसी में वर्ड में आ रहा है नेवा, नेवी, नेवा से नेवी याद रखेंगे। या फिर जो हमारा जान है वो कौन बचाते हैं, नेवी, तो जानेवा हो गया। जान हमारा कौन बचाते हैं, नेवी लोग, तो जनेवा हो गया, बस नेवी। एन का कोड होगा, ए का नहीं होगा, वी का होगा, ई का नहीं, वाई का नहीं होगा। एन का दोस्तों टू होता है और वी का एट होता है, वी का कितना होता है, एट होता है। अब क्या करूँ दोस्तों, क्या करूँ, यहाँ पे उन्नीस चिपका देता हूँ, क्योंकि बीस चिपकाऊंगा तो बीस अट्ठाईस हो जाएगा। बीस चिपकाते के साथ क्या हो जाएगा दोस्तों, बीस चिपकाते के साथ क्या होगा, बीस अट्ठाईस, वो पॉसिबल नहीं है। अब ये उन्नीस अट्ठाईस क्यों आया दोस्तों, क्योंकि देखिए क्या है जेनेवा, तो ये इंटरनेशनल लेवल पे। अब देखिए कि आप बोलोगे कि उन्नीस सौ अट्ठाईस आया, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद ये सब आ रहा था, मुझे पता है, बट आपको ये चीज़ सोचना पड़ेगा, देखिए ध्यान से, कि ये इंटरनेशनल लेवल पे था ना, और ऐसा थोड़ी कि हमारा देश आज़ाद नहीं हुआ था तो कोई देश आज़ाद नहीं हुआ था, बहुत सारा देश आज़ाद था, उसके पहले लोग सोच रहा था पृथ्वी के बारे में, एनवायरनमेंट के बारे में, तो इसीलिए इंटरनेशनल लेवल पे जो होंगे वो पॉसिबल है कि उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले भी हुआ होगा। तो ये आप कॉमन सेंस लगा सकते हो, और ऑप्शन में आपका इस तरह नहीं रहेगा, ऑप्शन में आपको कंफ्यूज नहीं होना, ऑप्शन में बस लास्ट टू डिजिट पे ध्यान देना, आंसर टिक लगाना और कुछ भी नहीं, क्योंकि जो वेरिएशन होगा वो ऑप्शन में किस तरह रहेगा, उन्नीस सौ अट्ठाईस, उन्नीस सौ तीस, उन्नीस सौ बत्तीस, उन्नीस सौ पैंतीस ऐसे करके रहेगा, तो वो डायरेक्टली आंसर कर सकते हो बिना कोई झंझट से।
आगे देखिए दोस्तों, एक एजेंडा 21 हुआ था, नेता जिसमें क्या था 21, उसमें एक वर्ड आया था क्या, जो ये इस पे काम हुआ था, टिकाऊ बिकाऊ, एक स्टेटमेंट था क्या, टिकाऊ बिकाऊ, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखें। आगे आगे देखिए, International Union for Conservation of Nature, International Union for Conservation of Nature, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों, इसको क्या बोलते हैं, आई यू सी एन। अब बार बार इसको देखते हो गए, आई यू सी एन, इसका शॉर्ट फॉर्म हो गया। तो आपको ये याद रखना है कि अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ ने क्या बोला कि जो आप लोग हैं वो रबी का फसल ज़्यादा कीजिए, ताकि क्या होगा कि रबी फसल में जो भी साइड प्रोडक्ट होगा वो जानवर को आप खिला देंगे, और जानवर को खिला देंगे तो क्या होगा, वो जंगल में नहीं जाएंगे और जंगल को नाश नहीं करेंगे। तो उसको बचाने के लिए आपको क्या करना है, रबी क्रॉप पे ज़्यादा ध्यान देना है। तो जब भी आएगा आई यू सी एन, तो कंजर्वेशन करने के लिए, संरक्षण करने के लिए हमें क्या एडवाइस दिया गया कि आप रबी का फसल करना स्टार्ट करो, ज़्यादा रबी का फसल करो, ताकि जानवरों को खाने के लिए मिल जाएगा, तो फिर वो जानवरों जंगल पे डिपेंड कम रहेंगे, तब हमारा क्या होगा, संरक्षण होगा। किसका, किसका संरक्षण होगा दोस्तों, प्रकृति का। क्लियर हो गया। तो बस आपको याद रखना है रबी। और रबी फसल से क्या होता है, उसमें क्या होता है दोस्तों, फर्टिलाइजर बहुत ज़्यादा, प्राकृतिक फर्टिलाइजर क्या होता है उससे मिलता है। तो हमारा जो लैंड होता है, जो भी ज़मीन होता है, वो क्या होता है, ज़्यादा फर्टाइल हो जाता है रबी फसल लगाने पे। ये बात आपको पढ़े होंगे ज्योग्राफी में, ये सब छोड़िए, मुझे याद रखना है बस रबी। क्या याद रखना है, रबी। आर का कोड होगा, ए का नहीं होगा, वी का होगा, आई का नहीं। आर का दोस्तों फोर होता है और वी का कितना होता है दोस्तों, एट होता है। बीस चिपकाऊंगा तो बीस अड़तालीस, कभी पॉसिबल नहीं, तो आपको एक उन्नीस चिपकाना है यहाँ पे। तो डायरेक्टली क्या हो गया, उन्नीस सौ अड़तालीस। क्या हो गया दोस्तों, उन्नीस सौ अड़तालीस। इसका जो हेडक्वार्टर हो दोस्तों स्विट्जरलैंड। आपको याद रखना दोस्तों, इसका जो हेडक्वार्टर होता है आई सी यू एन का हेडक्वार्टर कहाँ है दोस्तों, स्विट्जरलैंड में। एक बात और याद रखना दोस्तों कि रेड डाटा बुक ये जो तैयार करती है वो, उसमें रेड डेटा बुक, तो अभी एग्जाम में आएगा कि रेड डेटा बुक कौन तैयार करती है, कौन सा ऑर्गेनाइजेशन तैयार करती है, तो आई यू सी एन क्या तैयार करती है, ये रेड डेटा बुक तैयार करती है दोस्तों। ये क्या करती है, रेड डेटा बुक तैयार करती है, रेड डेटा बुक को तैयार करती है, ये याद रखना है, ठीक है, ये एक्स्ट्रा चीज़ याद रखना है। और स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है, कहाँ पे दोस्तों, स्विट्जरलैंड में। तो मेरे ख्याल से दोस्तों ये चीज़ आपको याद हो गया होगा, बहुत ही आसानी से सारा चीज़ याद हो गया। अगर आपको याद हो गया होगा दोस्तों तो आप एंजॉय करें। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो स्क्रीनशॉट ले ले आराम से, स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो स्क्रीनशॉट ले ले और कॉपी में दोस्तों लिखते जाएं ताकि आपको रिवीजन करने में आसान पड़े, क्योंकि जब आप कॉपी में लिख लोगे तो तीन वीडियो को रिवाइज करने में आपको दस मिनट लगेगा, उससे ज़्यादा नहीं लगेगा दोस्तों। दस मिनट में एग्जैक्ट डेट आप याद कर सकते हो। और दोस्तों आप कोई भी कहीं से भी पेपर उठाइए इन्वायरमेंट का और पेपर को सॉल्व कीजिए, डेट का सारा क्लियर हो जाएगा। दो हज़ार उन्नीस का जो पेपर था या दो हज़ार बीस का जो पेपर यू पी पी सी एस में था, अगर उन्नीस का होगा, पिछले साल का जो भी होगा, जो पिछला अभी प्रीवियस हुआ है, आप उसका पेपर निकालें और सॉल्व करें इन्वायरमेंट का, या डेट का कोई भी सॉल्व करें, आपका पैंतीस परसेंट से ज़्यादा ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा ऑटोमेटिक, ठीक है। तो कोई भी ईयर का पेपर निकालिए और सॉल्व कीजिए। तो आप मेरे ख्याल से एंजॉय किए होंगे वीडियो को, वीडियो को एंजॉय किए होंगे तो लाइक कर देना दोस्तों, दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि सबको इस चीज़ के बारे में अवेयरनेस हो कि ये चीज़ याद किया जा सकता है mnemonic मेथड से बहुत ही आसानी से। तो बस वीडियो को ये करें, शेयर भी करें और दोस्तों सब्सक्राइब भी कर ले, क्योंकि आप वीडियो रोज देखते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते हैं, क्योंकि मैं एनालिटिक्स में देख रहा हूँ तो 48% लोग देख रहे हैं वीडियो बट सब्सक्राइब नहीं कर रहे। सब्सक्राइब करने में क्या जाता है दोस्तों, सब्सक्राइब कर ले ताकि उससे हमें ये मिलता है कि हमारा आपके बीच में एक अच्छा तरह से बॉन्डिंग है। जब वीडियो देखी रहो तो सब्सक्राइब करने में क्या जाता है और वीडियो को लाइक करने में भी क्या जाता है। अगर वीडियो पसंद नहीं आता तो डिसलाइक करो और डिसलाइक करने का रीज़न बताए। और दोस्तों जो भी mnemonic मेथड में आज तक मैंने बनाया है और कहीं पर किसी तरह का किसी को भी अगर प्रॉब्लम हुआ होगा वर्ड क्यों जी नहीं ये याद करने में प्रॉब्लम हो रहा है, या फिर मैं कुछ वैसा यूज किया हूँ जो आपको हर्ट हो, तो उस चीज़ पे आप ध्यान ना दें, सिर्फ कंटेंट पे ध्यान दें, वो चीज़ को समझने की कोशिश करें, क्योंकि मुझे किसी को ठेस पहुंचाना या किसी भी तरह का बात करना ये नहीं, मुझे अच्छा नहीं लगता ना, मैं करना चाहता हूँ। बस एक क्या है बनावटी कहानी है जो हम हर एक वीडियो में कभी-कभी यूज करते हैं, जनरली तो यूज नहीं करता हूँ, अगर कहीं होता है तो वो यूज इसलिए किया जाता है ताकि एक बनावटी कहानी है वो याद रहे आपका। और दूसरा किसी भी तरीके का किसी को ठेस पहुँचाना या दुख देना मुझे बिल्कुल नहीं है, ठीक है दोस्तों। तो बस इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों नेक्स्ट ट्रिक के साथ, और हाँ दोस्तों फिर से हम हाजिर होंगे, लेकिन ये बता देता हूँ कि जो वीडियो आएगा क्यूब का भी मैं हंड्रेड तक वीडियो कर दूंगा दोस्तों, क्योंकि बार बार कमेंट आ रहा है हंड्रेड तक करवाने का, तो क्यूब का हंड्रेड तक करवा दूंगा। दूसरा बात गवर्नर जनरल जो है उस पर भी मैं काम कर रहा हूँ, थोड़ा सा टाइम लगेगा। और एक अधिवेशन तीन पे मैं काम कर रहा हूँ अभी स्पीड में, वो तीनों वीडियो आने के ज़्यादा चांसेस, अगर उसके पहले अगर कुछ छोटा छोटा वीडियो आता है तो आ जाएगा, लेकिन वो तीनों वीडियो मस्ट है, आएगा ही आएगा। उसके बाद एक स्कीम का जो आएगा इकोनॉमिक्स से, तो ये क्लियर हो जाएगा। मेरे ख्याल से ये तीन वीडियो जो environment का दिया वो इंजॉय किए होंगे, अच्छा लगा होगा, याद भी हुआ होगा। तो दोस्तों बस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें अगर नहीं किया हो तो। बस दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ट्रिक के साथ फिर से हम हाजिर होंगे दोस्तों, तब तक के लिए बाय दोस्तों, जय हिंद।